आप अपनी personal chat ko hide करना चाहते हो और आपके व्हाट्सएप में इस तरह का ऑप्शन नहीं मिल रहा है personal chat ko hide करने का, तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बता दूंगा जिसके ज़रिए आप किसी भी चैट को यानी कि किसी भी नंबर को अपने व्हाट्सएप में हाइड कर पाओगे और अगर किसी को भी आपका फ़ोन दे देते हो तो वो आपके उस चैट को वहाँ पर देख नहीं पाएगा आपके व्हाट्सएप में। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो, मैंने यहाँ पर आपके सामने अपना व्हाट्सअप को ओपन कर रखा है। ये ट्रिक आपकी जो है, जो भी जीबी व्हाट्सअप या फिर यो व्हाट्सअप या फिर नॉर्मल जो आपका व्हाट्सअप होता है, हर तरह के व्हाट्सअप में ये ट्रिक वर्क करती है। तो आप किसी भी जो है व्हाट्सअप में इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हो। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए आपको किसी भी अदर थर्ड पार्टी app को जो है डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा और आप सिर्फ और सिर्फ अपने व्हाट्सअप में ही एक इस नॉर्मल सी ट्रिक से जो है आप किसी भी चैट को हाइड कर पाओगे। दोस्तों आपको जिस भी ट्रिक को हाइड कर, जिस भी जो है आपकी चैट को हाइड करना होगा, आपको सिंपली उसे क्लिक कर लेना है। मान लीजिए मुझे जो है इस चैट को हाइड करना है, तो मैंने इस पर क्लिक किया, थोड़ा देर तक आपको यहाँ पर प्रेस करना है। उसके बाद आप देख सकते हो सबसे ऊपर जो है थ्री डॉट बना होगा, उसके पास ही एक ऑप्शन होगा जिसमें नीचे की ओर एरो बना हुआ है, बॉक्स जैसा बना हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप एरो में देख सकते हो, यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। अब आप देख सकते हो वो चैट यहाँ से गायब हो चुकी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सबसे ऊपर आर्चाइव्ड लिख कर आ चुका है, आर्काइव्ड लिख कर आ चुका है। तो आपको क्या करना है, आपकी वो चैट जैसे ही आप नॉर्मल व्हाट्सएप को बंद करते हो फिर उसको ओपन करते हो तो आपको वो वाली चैट यहाँ पर कहीं पर दिखेगी नहीं, ठीक है। तो आपको अब क्या करना है, आपको अगर वो चैट दोबारा से देखनी है या फिर उसके मैसेज दोबारा से देखने हैं तो आपको ये जो आर्काइव्ड लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है दोबारा से वो वो मैसेज आ चुका है, यानी कि वो चैट यहाँ पर अब आपको शो होगी। जब तक आप उस पर क्लिक नहीं करोगे आपको वो चैट यहाँ पर दिखाई नहीं देगी। अब आप अगर उस चैट को जो है यहाँ से भी निकालना चाहते हो, बाहर निकालना चाहते हो, तो आपको सिंपली यहाँ पर देर तक प्रेस करना है और फिर से वही ऑप्शन जो ऊपर दिख रहा है आपको इस पर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हो फिर से वो चैट जो है आपके व्हाट्सएप पर जिस तरह से पहले शो हो रही थी वैसे ही शो हो चुकी है। तो इस ट्रिक का यूज़ करके आप जो है किसी भी चैट को जो है हाइड कर सकते हो अपने फ़ोन में और किसी दूसरे को जो है उस चैट को देखने से रोक सकते हो।